Hello everyone, welcome back to my channel. आज मैं आप लोगों के साथ अपना ये मेकअप लुक शेयर करने वाली हूँ, जो कि रुद्राभिषेक पूजा के लिए मैंने इस तरह से अपना मेकअप लुक क्रिएट किया था। इसको sawan special makeup look भी कह सकते हैं। आशा करती हूँ आप लोगों को मेरा ये मेकअप लुक और मेरा ये आज का वीडियो पसंद आएगा। तो प्लीज़ लाइक कीजिएगा, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। चलिए देखते हैं इस मेकअप लुक को हमने किस तरह से क्रिएट किया। सबसे पहले अपने फेस पे टोनर लगा रही हूँ। यह है रोज़ हिप का टोनर, गुड वाइब्स का, और उसी का फेस सीरम भी है। तो इसका अगर आप लोगों को रिव्यू देखना हो तो हमें कमेंट कीजिएगा, इसका रिव्यू मैं आप लोग के साथ शेयर करूँगी। वैसे टोनर का रिव्यू मैंने डाला हुआ था। जल्दी जल्दी से मैं मेकअप कर रही हूँ क्योंकि लेट हो रहा था पूजा के लिए, तो बिल्कुल भी टाइम नहीं था। फिर भी सोचा कि चलो थोड़ा सा वीडियो ही बना लिया जाए साथ ही साथ। और सीरम के बाद अब लगाएंगे यह है निविया का सॉफ्ट मॉइस्चराइज़र। तो स्किन को मॉइस्चराइज़र रखना भी काफ़ी ज़्यादा ज़रूरी होता है। मॉइस्चराइज़र लगा लेने के बाद हम लगाएंगे प्राइमर। प्राइमर के लिए मैं लगाऊंगी मार्स का प्राइमर। वैसे इसका रिव्यू मैं आप लोग के साथ शेयर करने वाली हूँ, अभी तक मैंने वीडियो नहीं बनाया है, पहले खुद का एक्सपीरियंस ले लूँ उसके बाद आप लोग के साथ शेयर करूँगी। वैसे ये मार्स का प्राइमर मुझे पसंद आया है, अच्छा लगा है, और इसी का मैं सेटिंग स्प्रे भी यूज़ करूँगी मेकअप कर लेने के बाद। और ये काफ़ी ज़्यादा अफोर्डेबल है, कम प्राइस में मिल जाता है, तो अच्छा है, सबके बजट में आ जाएगा। तो प्राइमर लगा लेने के बाद अब लगाएंगे फाउंडेशन। फाउंडेशन के लिए मेरे पास है वेट एंड वाइल्ड का फाउंडेशन, जो कि मेरे स्किन से एक शेड डार्क है। लेने टाइम तो ले लिया हमने क्योंकि ऑनलाइन मंगाया था, लेकिन एक शेड डार्क है, फिर भी चल जाता है, कोई बात नहीं है। एक शेड ऊपर नीचे आप लगा सकते हैं और अच्छे से ये हमारे स्किन में सेट हो जाता है, ठीक ठाक कवरेज भी देता है। वैसे नॉर्मल टू मीडियम कवरेज कह सकते हैं, और उतना ज़्यादा हाई नहीं है, फिर भी अच्छा लगता है, एकदम से चिपचिपा नहीं है और आ, अच्छा है। उसके बाद मैं लगा रही हूँ, यह है वेट एंड वाइल्ड का ही है कंसीलर। तो दोनों को मैं एक साथ ही मंगाई थी, तो कंसीलर तो ठीक ठाक ही है। वैसे लगाने के बाद आप देख सकते हैं थोड़ा सा हल्का सा फेस डार्क नहीं कह सकते, ठीक ठाक ही है वैसे। और ये ऑक्सीडाइज नहीं होता हमारे फेस पे, जैसे कि फाउंडेशन वगैरह लगाते हैं ना, उसके बाद फेस काला पड़ जाता है। तो ये वेट एंड वाइल्ड का फाउंडेशन मुझे अच्छा लगा है। और आई प्राइमर के लिए भी मैं कंसीलर थोड़ा सा लगा ले रही हूँ अपने आई लिड पे।
और उसके बाद कम्पैक्ट लगाएंगे। वैसे बीच में मुझे कंटूरिंग करना था, उसके बाद मैं कम्पैक्ट लगाऊंगी। कंटूरिंग के लिए यह है एन वाई का कॉन्टोर स्टिक, तो इसी से मैं कंटूरिंग कर ले रही हूँ और जहाँ जहाँ ज़रूरत है वहाँ वहाँ लगा ली। उसके बाद इसको हल्का सा ब्लेंड करेंगे। उसके बाद लगाऊंगी कम्पैक्ट। कम्पैक्ट के लिए यह है लैक्मे का कम्पैक्ट फेस यानी कि फेस पाउडर। और मेरे पास लूज़ पाउडर, क्या मैं बोल रही हूँ, और लूज़ पाउडर नहीं था तो मैं वही लगा ली। और उसके बाद यह है वेट एंड वाइल्ड का ही है ब्रो किट, जिसमें आईब्रो को बहुत ही अच्छे से सेट कर लिया जाता है। और जल्दी जल्दी में तो उसको नहीं लगाना था, पेंसिल ही ठीक रहता है, फिर भी कोई नहीं, फिर भी हो ही गया। उसके बाद आई मेकअप के लिए मैं ले रही हूँ आई शेडो पैलेट, वह है वेट एंड वाइल्ड का आई शेडो पैलेट। उसमें से लाइट मैरून कलर जो था उससे सबसे पहले आई प्राइमर के रूप में लगा रहे, ले रही हूँ, यानी कि आई क्रीज बनाते हुए। उसके बाद मैं मार्स का आई शेडो पैलेट में से लूँगी नेक्स्ट कलर जो कि होगा ग्रीन और येलो। ग्रीन और येलो में से लगाएंगे सबसे पहले ग्रीन बीच में, उसके बाद कॉर्नर पे येलो कलर और थोड़ा सा साइड में लगा ले रही हूँ मैरूनी रेड कलर, जो कि मेरे साड़ी से मैच करता हुआ मैंने आई मेकअप किया है। और मैं एकदम लाइट मेकअप लगाई हूँ क्योंकि दिन में पूजा था इसलिए। आईलाइनर लगा रही हूँ। आईलाइनर के लिए एन वाई का ही आईलाइनर है मेरे पास। और उसके बाद काजल, काजल तो लास्ट में भी लगा सकती थी थोड़ा बाद में। और ढेर सारा काजल, लैक्मे का काजल है ये, और मुझे काजल बहुत ज़्यादा पसंद है, तो वो देख सकते हैं। वैसे काजल लगाने के बाद थोड़ा सा लुक अलग ही चेंज हो जाता है। काजल फैल ना जाए इसके लिए थोड़ा सा पाउडर लगा लिया नीचे से। और उसके बाद ये एन वाई का सबसे पहले लगाई थी जो लिपस्टिक, वो मैच नहीं किया हमारे साड़ी से, उसके ऊपर से थोड़ा लाइट रेड कलर लगा ली। देख सकते हैं एकदम वाइब्रेट कलर है ना रेड का। उसके बाद आई लैसेस को करली करते हुए उसके बाद लगाएंगे मस्कारा। मस्कारा के लिए मेरे पास है मेबेलिन का मस्कारा, जो कि वाटरप्रूफ है, लॉन्ग लास्टिंग है, बहुत ही ज़्यादा अच्छा लगता है मुझे और काफ़ी टाइम से यूज़ कर रही हूँ। फ़िलहाल कोई मस्कारा मैंने लिया नहीं है। उसके बाद हल्का सा स्मज कर ले रही हूँ और जो मैंने आई शेडो लगाया था। उसके बाद ये है मेबेलिन का ही है ये पैलेट, जिसमें ब्रॉन्जर है, हाइलाइटर है और सॉरी मेबेलिन का नहीं है, मेकअप रेवोल्यूशन का है, मैं भी भूल जाती हूँ। और बिंदी लगा लिया, सिंदूर लगा लिया। उसके बाद अब सेटिंग स्प्रे की बारी आ जाती है, तो ये मार्स का सेटिंग स्प्रे। उसके बाद नेकलेस, इयररिंग्स, मांग टीका वगैरह लगाकर और बालों को सेट कर लूँगी। वैसे मेरे बाल गीले थे तो बाद में जाके सूखे हैं, फिर भी गीले बालों में आप देख सकते हैं मेरा मेकअप लुक किस तरह से <laughs> कंप्लीट हुआ है, कैसे दिख रही हूँ मैं। प्लीज़ हमें कमेंट करके ज़रूर बताइएगा और लाइक कीजिए वीडियो को, शेयर कीजिए। अब तक सब्सक्राइब नहीं किए हैं तो सब्सक्राइब भी कर लीजिएगा। Thank you so much for watching guys, मिलते हैं हमारे नेक्स्ट वीडियो में। Bye bye.